हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप सभी लोग अच्छे से पढ़ रहे होंगे। आपको क्लास ट्वेल्थ मैथ का जो Term 2 का सिलेबस है इस चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। हमने आपको इंटीग्रल्स पूरा कराया, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल पूरा करा दिया है, डिफरेंशियल इक्वेशन कंटिन्यू आपका चल रहा है, लेक्चर वन लेक्चर टू आपको लेक्चर थ्री तक मिल गया है। लेक्चर थ्री में हमने आपको Exercise 9.4 से पहले जो एग्जाम्पल्स हैं बच्चों वो कराए हैं। आज जो लेक्चर नंबर फोर है उसमें हम Exercise 9.4 के कुछ अच्छे क्वेश्चन हम लोग सिलेक्ट कर रहे होंगे, उनका हम लोग इसमें सोल्यूशन देखेंगे। तो आई होप आपने नाइन पॉइंट जो एग्जाम्पल्स है 9.4 के पहले यानी कि लेक्चर नंबर थ्री है वो आपको बहुत अच्छे से देखना जरूरी है, क्योंकि उसमें हमने जो बताया है आपको मेथड है बच्चे सोल्यूशन करने का, यानी कि सोल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन का एक विशेष मेथड है जिसको बोलते हैं वेरिएबल सेपरेबल मेथड। तो आप बच्चे वो देख लीजिए, हो सकता है आपको इस लेक्चर को देखने की जरूरत ही ना पड़े, वो देखना कंपलसरी, क्योंकि वहाँ पे आसानी ढंग से हमने बेसिक से चीज़ें कराई हैं। आज जो करेंगे 9.4 Exercise करेंगे, उसमें हम लोग थोड़ा सा फास्ट कर रहे होंगे। आप अगर देखेंगे तो हमने सारे एग्जाम्पल्स वहाँ के करे हैं, जितना भी कॉन्सेप्ट आपका बनता है बच्चे वो हमने आपको बता दिया है। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं। आज आपकी Exercise है 9.4 और उसका पहला क्वेश्चन है बच्चे, आप अपनी बुक लेकर के बैठिएगा स्क्रीन पे। फर्स्ट क्वेश्चन है d y d x equal to one minus cos x upon one plus cos x. अगर आपने प्रीवियस लेक्चर को देख रखा है तो आपको इसको कराने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। आप अगर one minus cos x, one minus one plus sine x cos x के फार्मूलों को देखें तो जब भी मैंने वन माइनस बोला है और वन प्लस बोला है, कॉस एक्स साथ में हो तो आपको हाफ एंगल या फुल एंगल में तोड़ने के कॉस टू एक्स के फार्मूले बता रखे हैं, दो से तीन चार है ना, टेन वाला शायद नहीं बताया लेकिन तीन फार्मूले तो ऑलरेडी बता दिए हैं। तो आप जरा ध्यान दो कौन सा फार्मूला हम यूज करने जा रहे हैं। वन माइनस लिखा है, वन प्लस लिखा है, अगर इस तरह से लिखा होता है तो कॉस टू एक्स का फार्मूला आप लगाते हो, इसे कॉस टू एक्स बोलिएगा तो हाफ एंगल में हम लोग लगा लेंगे, नहीं कॉस टू एक्स है। जिन बच्चों की बात समझ में नहीं आ रही वो इंटीग्रेशन में जाके देखें, अब वो टाइम निकल गया है कि उतनी बातें डीप में हो। मैं बोल रहा हूँ आपको कि फास्ट चीज़ें अब हो रही हैं, बट पूरा कॉन्सेप्ट मिलेगा आपको। कॉस टू एक्स को आप लिखते हो one minus two sine square x, अगर कॉस एक्स है तो आप लिख रहे होंगे one minus two sine square x by two, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखेंगे, वन प्लस कॉस एक्स है, प्लस है तो कॉस को कॉस के टर्म्स में तोड़ना होता है, माइनस है तो कॉस को साइन के टर्म्स में तोड़ना होता है। ये आपको बातें बताएगी। यहाँ पे क्या लिखना होगा, two cos square x by two minus one, bracket open करते ही वन आपका गायब, ये वन से वन कैंसिल हो गया, ये वन से वन कैंसिल हो गया, ऊपर क्या बचा, minus minus plus two sine square x by two, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्री है ये आपको पता है। नीचे two cos square x by two बची, टू से टू कैंसिल, यहाँ पे क्या चल रहा था बच्चे, डी वाई डी एक्स चल रहा था। टू से टू कैंसिल करने पे क्या बन गया, साइन अपॉन कॉस टेन होता है तो tan square x by two बचा। और आपको इंटीग्रेशन में ऑलरेडी बताया गया था कि tan square x by two जहां मिले वहां पे क्या करते थे हम लोग, टेन स्क्वायर को तोड़ लेते थे sec square x minus one में। फिलहाल अभी हमारा काम क्या है, वेरिएबल को सेपरेट करना। तो डी वाई डी एक्स किसके इक्वल आ गया है आपका, डी वाई डी एक्स आपका आ गया है सेक स्क्वायर नहीं tan square x by two में। एक्स बाई टू है यानी एक्स का वेरिएबल यहाँ पे, तो डी एक्स को उधर ले जाना पड़ेगा। तो tan square x by two के साथ में आप किसको ले गए, डी एक्स को उधर कर दिया, और इधर वाई का ले जाने के लिए कुछ है नहीं तो ओनली डी वाई इधर रह जाएगा। अब आप क्या करें, इंटीग्रेशन में जो आपने बातें सीखी हैं उसी को अप्लाई करिए, किसी भी मेथड से आपको इंटीग्रेशन करना पड़ सकता है। तो tan square x by two को हम लोग लिख रहे होंगे sec square x by two minus one, और बाहर क्या डी एक्स डी वाई। अब इंटीग्रेशन करो बोथ साइड, तो डी वाई से आपको क्या मिला, वाई मिला। और sec square x by two किसका इंटीग्रेशन होता है, तो आप कहेंगे टेन एक्स बाई टू का होता है, बट यहाँ पे गड़बड़ पार्ट है क्या, एक्स बाई टू, तो आप उसके डिफ्रेंशिएशन से मल्टीप्लाई नहीं डिवाइड कर रहे होंगे। तो एक्स बाई टू का डिफ्रेंशिएशन वन बाई टू डिवाइड करने पे टू का क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई, तो ओनली आपको इस तरह से दिख रहा होगा, है ना। और माइनस वन का इंटीग्रेशन कितना, माइनस का एक्स, ये आपका आंसर प्लस सी के साथ में। और कुछ इसमें दिया तो है नहीं ऐसा, है ना, कोई बाउंड्री तो हमें दी नहीं कि सी की वैल्यू निकालने का कोई फंडा दिया हो, तो आपका यहीं पे ऐसा आंसर रह जाएगा, ठीक है। आप आंसर एनसीईआरटी से मिलाते रहिए और जो भी प्रॉब्लम्स हो हमसे शेयर करिएगा। तो आपका पहले क्वेश्चन का आंसर यही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। क्वेश्चन नंबर टू में क्या लिखा है, d y d x equal to root में four minus y square, four minus x square नहीं वाई स्क्वायर गिवन है। तो वेरिएबल को आपको सेपरेट करना है बच्चे, बस और कुछ नहीं करना। वेरिएबल को सेपरेट करने का मतलब हो गया कि y का टर्म्स है तो dy के साथ इसे रखिएगा, तो ये इधर आकर के one minus one upon four minus y square हो जाएगा और dy उस तरफ क्या चला जाएगा, x यानी dx चला जाएगा। अब इंटीग्रेट करो both side, one upon four minus y square, आप इसे ऐसे कह सकते हैं टू का square minus y square, integration में वन अपॉन ऐसे लिख सकते हैं ना, यानी फोर को क्या कहें, ए स्क्वायर बोलेंगे, तो वो किसकी वैल्यू है, ए की वैल्यू टू हो गई। तो अब आपको ये क्या दे रहा होगा, साइन इनवर्स दे रहा होगा, और क्या दे रहा होगा, x by a, x by a. अब x की वैल्यू कितनी है, y, तो आप क्या लिख रहे होंगे, y लिख रहे होंगे, ठीक है ना। अपॉन में a कितना है, टू का स्क्वायर है ना, तो टू हो गया। इस तरह से left right left hand side आपका ये बन जाएगा। इक्वल में क्या है बच्चे, dx का इंटीग्रेशन कितना, x, और साथ में कांस्टेंट कितना, c। अब आप चाहो तो साइन इनवर्स को उधर भेज दो, साइन इनवर्स इस तरफ से उधर जाएगा तो साइन बन के जाएगा, तो क्या आपको दे रहा होगा आंसर में, इस तरह से मिल जाएगा बच्चे, साइन उधर चला जाएगा तो इधर छूट गया कितना, y by two equal to sine, अब पूरे एंगल के साथ अप्लाई हो जाएगा तो x प्लस सी यहाँ पे हो जाएगा, और y by two equal to, तो y इक्वल टू कितना मिल जाएगा, टू का उधर मल्टीप्लाई तो two sine x plus c. शायद आपका यही आंसर होना चाहिए एनसीईआरटी में भी, ठीक है। अगर नहीं है तो आप यहीं पे स्टॉप कर देना, ठीक है, गलती होने कोई चांस नहीं, बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन है ये। आगे बढ़ते हैं next question number, question number three लिखा है d y d x plus y equal to one, ये आपको गिवन है। हमें सॉल्व करके किसी तरह से डिफरेंशियल इक्वेशन है उसका सोल्यूशन बताना है, और जो भी हम लोग सोल्यूशन निकाले बच्चों वो सी के टर्म्स में आ रहे हैं तो वो सभी उसके कैसे सोल्यूशन है, जनरल सोल्यूशन है। अगर सी की वैल्यू निकाल के आप कोई पर्टिकुलर उसका मेंबर निकाल लेते हो, ये फैमिली आप कर्व को रिप्रेजेंट करता है, सी के टर्म्स में जो भी आंसर आता है, तो आपको ये सारी बातें वैसे प्रीवियस लेक्चर में बताई गई, आपने देखा होगा, देखना भी चाहिए आपको, तभी आप यहाँ पे आइए, नहीं तो फिर यहाँ पे जब क्वेश्चन आएगा तब उसको डिटेल में हम लोग बताएंगे। डी वाई डी एक्स और y plus y equal to one पूरा लिख लिया, ठीक है। अब हमें क्या करना होगा, वेरिएबल सेपरेट करना होगा, तो आप सबसे पहले क्या करो, वन को उधर ले जाए, वन उधर है, y को उधर ले जाए तो वन माइनस वाई हो जाएगा। इधर क्या बचा, डी वाई डी एक्स बचा। अब आपको करना है क्या, वन माइनस वाई को इस तरफ लाइए y के साथ में, तो डी वाई के अपॉन में हो जाएगा वन माइनस वाई इक्वल कितना, डी एक्स हो गया। अब आपको क्या करना है, वेरिएबल सेपरेट हो चुका है, इंटीग्रेट करना है both side. On integrating both side तो one upon y, one upon y log y देगा बच्चे, कितना देगा, लॉग वाई देगा, बट लॉग वाई है कितना, वन माइनस वाई। तो आप यहाँ पे ये वन अपॉन एक्स नहीं है, वन माइनस वाई है, तो वन माइनस वाई को जब टी मानेंगे तो उसी के डिफ्रेंसिएशन से मल्टीप्लाई करना होगा। वन माइनस वाई कितना देगा, माइनस का वन देगा, तो माइनस इसके साथ में और लगा लेना, ठीक है। इक्वल में क्या आया, डी एक्स का इंटीग्रेशन करोगे, एक्स देगा प्लस एक कांस्टेंट सी आ गया। सी को सी ले लें या सी वन ले लें, क्योंकि काफ़ी कहानी लंबी लग रही है, सी वन ले लिया। अब ये माइनस है बच्चे, माइनस यहाँ से हटाइए, उस तरफ भेज दीजिए। लॉग इक्वल टू आपका आ जाएगा log one minus y mod के अंदर इक्वल टू कितना आ गया, माइनस एक्स और माइनस सी वन, ठीक है, इतना आ गया। अच्छा, अब लॉग को मैं हटाता हूँ क्योंकि आंसर इस तरह से नहीं गिवन है आपका, तो लॉग हटेगा, यहाँ पे बचेगा mod one minus y, अरे वन माइनस वाई बचेगा माइनस। अब देखो लॉग मैंने पिछले क्वेश्चन में आपको बताया था कि लॉग अगर हटता है तो बच्चों वो ई की पावर में पूरा ले जाता है, मतलब कैसे, आप अगर नहीं देखे हो उसको, तो मैंने आपको बताया कि y इक्वल टू अगर कभी ऐसे लिखा हो, लॉग y इक्वल टू अगर लिखा है यहाँ पे सेवन, तो y इक्वल टू जब आप लिखोगे तो इधर लॉग हटा उधर ए की पावर बना दो। इसके उल्टे में भी क्या करेंगे, अगर लॉग लगाएंगे तो यहाँ पे लॉग वाई और इसकी पावर को केवल लिख लो इक्वल टू सेवन, तो log y equal to seven आपको ऐसे मिल जाएगा। ये सारी बातें हम लोग कर चुके हैं। तो one minus y equal to कितना आएगा, माइनस का एक्स और माइनस सी वन जो लिखा है ये सब क्या हो जाएगा, ई की पावर में हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से आपको मिलेगा। अब फिर से वही सारा काम करना है कि ई की पावर अलग कर लो, ई की power minus one minus x into में ई की पावर माइनस सी वन अलग कर लिया, वन माइनस वाई के इक्वल हो गया। ठीक है, अब आगे माइनस वन है उधर कर दो, यहाँ पे एक माइनस चल रहा था उसको हमने यूज कर लिया, एक माइनस चल रहा था ठीक है यूज कर लिया, ये माइनस लगा दिया। अब आपको कैसे क्या करना, y इक्वल टू निकालना है तो y को उधर भेज दो, इन सबको इधर ले आओ। तो वन इस तरफ लिखा है, y उधर जाएगा, ये इधर आएगा, तो हो जाएगा y इक्वल टू यहाँ पे प्लस e की पावर x और कितना माइनस x, लेकिन ये माइनस में होके इधर आएगा भैया, वन माइनस ई की पावर x और कितना बच्चे इंटू में ई की पावर माइनस का c। कुछ इस तरह से आपका है आंसर। देखो कैसे दिया है, ये देखना होगा आपको। आंसर में क्या है, one minus y, y equal to है। आंसर मिलाने की कोशिश करोगे तो परेशान अब हो ही जाओगे क्योंकि काफ़ी आगे कहानी बढ़ चुकी है। आपको यहाँ पे करना क्या होगा, हम्म, फिर वापस चलो सारा जिस तरह से उसने आंसर दिया है तो यहाँ पर भी हमें चीज़ें उसी हिसाब से लिखनी पड़ेंगी। आंसर उसने दे रखा है इस तरह से, देखो अब आंसर ही मिलाना पड़ेगा। कैसे लिखा है, y इक्वल टू लिखा है आंसर उसने वन प्लस ए ई की पावर माइनस एक्स, इस तरह से लिखा बच्चे आंसर। तो अगर ये आंसर मिलाना चाहते हो तो ए लाने के लिए हमें जो one upon C one C two है उसको भी हमें दूसरा वेरिएबल मानना पड़ेगा। तो थोड़ा सा नेक्स्ट पेज पे चलें क्या, नहीं अच्छा इतना तो कर ही लिया था, फिर से देखो ये हटाई देते हैं, जगह बनाते हैं, अब यहीं पे करते हैं सारा। वन माइनस वाई है तो इसको क्या मिल रहा होगा बच्चे, लॉग वन माइनस वाई और माइनस इसके साथ क्या मिलेगा बच्चे, यहाँ पे एक्स मिलेगा और प्लस सी वन हो जाएगा। अब लॉग में हम इसको ऐसे ही रख रहे हैं, one minus y as it is, उधर हो गया माइनस का एक्स और माइनस का सी वन। नेक्स्ट हो जाएगा बच्चे आपका लॉग में वन माइनस वाई जो लिखा है ऐसे ही लिख लो, वन माइनस वाई। मैंने लॉग हटाया, ई की पावर में लिखा कितना आया, ई की पावर माइनस एक्स और ई की पावर में पूरा ई की पावर में चला जाएगा, ई की पावर माइनस एक्स और कितना माइनस सी वन।
ठीक है, तो अब यहाँ से जगह बन गई है, हो जाएगा अब इतने में। वन प्लस ए ई की power minus x, y equal to one plus a e की पावर माइनस एक्स, ये हमें आंसर लाना है। ठीक है, मान लो यही प्रूव करना होता, क्योंकि आंसर आप मिला नहीं पाओगे अपनी तरफ से। हाँ हो भी सकता है आप मिला लो, ऐसा नहीं कि सारे लोग नहीं मिला पाएंगे। तो हमें क्या करना होगा, इसको लिखना होगा ई की पावर माइनस एक्स है, अच्छा वन माइनस वाई है, ई की पावर माइनस एक्स अलग कर लिया और इनटू में ये है बच्चे, तो इसे भी आप माइनस कर सकते हो। कैसे, मतलब मल्टीप्लाई में ई की पावर माइनस सी वन लिख सकते हो। ठीक है, इतना हो गया। ए बैठना चाहिए ई की पावर माइनस एक्स। क्या मैं ऐसा कर लूँ, जो ये लिखा है बच्चे, जो ये पूरा लिखा है, है ना, इसको मैं क्या करूँ, माइनस सी वन लिखा है, इसको मैं मान लूँ, माइनस मैंने कॉमन लिया था, ठीक है, इसको मैं लिख रहा हूँ ई की पावर माइनस एक्स, ई की पावर माइनस एक्स लिखा, ओके। अब मैं ई की पावर माइनस सी वन ऐसे ही बना रहने देता हूँ फिलहाल थोड़ी देर के लिए, ई की पावर माइनस क्या सी वन बना रहने देता हूँ। अब मैं क्या कर रहा हूँ, वन को मैं उधर ले गया या इसको इधर ले आओ, चलो वाई उधर चला गया उस तरफ और ये इधर आया तो वन माइनस हो गया। ठीक है, इस तरह से मैंने लिखा। अब जरा सोचना मैं क्या कर रहा हूँ, वन माइनस ना लगा के मैंने प्लस लगाया और माइनस किसके साथ दे दिया, ई की पावर माइनस सी वन को मैंने दे दिया माइनस, और ई की पावर माइनस एक्स मैंने ऐसे ही रखा इक्वल टू वाई रख लिया। मेरी बात समझ रहे होंगे, थोड़ा सा आंसर मिलाने की बात थी इसलिए मैं ऐसी चीज़ें करनी पड़ रही हैं। देखो कांस्टेंट में माइनस हो, हाफ हो, ट्वाइस हो, सब बर्दाश्त करता है वो, है ना। वो आपका आंसर मिलाने के लिए हमेशा तैयार रहता है। आपको नहीं मिल रहा है तो किसी तरह से वो मल्टीप्लाई भी करवा लेगा अपने आप में। टू का टू सी लिखा है, टू सी वन लिखा उसे सी में कन्वर्ट करवा लेता है। स्क्वायर है तब भी उसे आप सी लिख सकते हो, है ना। दो कांस्टेंट एक साथ अगर ऐड हो रहे हैं, C one square plus C two ऐसे स्क्वायर, इस तरह से, तो इन सबको मिला करके एक कांस्टेंट उसकी जगह पे आप कैपिटल सी यूज कर सकते हो। तो ये ऐसी इसमें चीज़ें होती हैं। हमें किसी तरह से यहाँ पे अपना आंसर मिलाना है, नहीं तो आप परेशान होकर कहोगे सर आंसर नहीं आपने दिया। अब यहाँ पे वन प्लस इस पूरे कांस्टेंट को मैं क्या मान लूँ, ए मान लूँ, तो आप क्या लिख रहे होंगे, वन प्लस ए, ए की पावर माइनस एक्स और किसके इक्वल टू वाई। तो यही आपका बच्चे आंसर है। ठीक है, इस वाले क्वेश्चन में आपको आंसर मिला, जबकि देखने से कितना छोटा लग रहा है, क्वेश्चन लग रहा है जैसे कुछ है ही नहीं, और यहाँ पे आके प्रॉब्लम क्रिएट होने लगी है ना। तो बस इस क्वेश्चन में थोड़ी सी आपको दिक्कत आएगी समझने में, क्योंकि कुछ प्रॉपर्टीज हैं एक्सपोनेंशियल की और कुछ प्रॉपर्टीज आपको एक्सपोनेंट लॉ की हैं। जैसे आपने पढ़ा था यहाँ पे सेम बेस होता है तो पावर ऐड करते हो, है ना, तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी गई है। आप ऐसे इसे ऐसे समझो, ई की पावर माइनस एक्स और यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ प्लस माइनस सी वन। तो अगर प्लस में हो तो दोनों को आप मल्टीप्लाई में लिख सकते हो ना, यानी ई की पावर माइनस वन, ई की power minus x into e की पावर माइनस सी वन, मैंने बस वही लिखा है। आप ऐसे सोचो उल्टे में इस बार कि अगर सेम बेस पे लिखें तो हम क्या लिख रहे होंगे, ये पावर ये पावर को एडिट कर रहे होंगे, तो ये वही तो लिखा है। तो इसके बाद पावर अलग अलग और माइनस की वजह से हमने यहाँ पे दूसरा कांस्टेंट माइनस ई की पावर माइनस सी वन को क्या मान लिया, ए मान लिया। तो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है आपके लिए, फिर भी आप इसको बार बार जब करेंगे तो आपका ये आसान बन जाएगा। अभी तक जितने क्वेश्चन किए हैं उनमें से ये थोड़ा सा बड़ा हुआ। अब जो क्वेश्चन कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर फोर मोस्ट इंपॉर्टेंट बच्चे है ये आपका, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लिखा है sec square x tan y d x plus sec square y tan y और नहीं नहीं यहाँ पे वाई कैसे आ सकता है, हाँ टेन एक्स और कितना डी वाई, क्योंकि एक पैटर्न है उसी के अकॉर्डिंग तो क्वेश्चन होना चाहिए भाई। देखो यहाँ पे सेक स्क्वायर एक्स है तो टेन वाई है, सेक स्क्वायर एक्स तो डी एक्स है, सेक स्क्वायर वाई तो डी वाई है, सेक स्क्वायर वाई है तो टेन एक्स है, ये वाई है बच्चे और ये पावर टू है। तो हमें वेरिएबल को सेपरेट करना है। चलो सोल्यूशन डालते हैं, क्या करना होगा जरा सोचो। अगर यहाँ पे टेन एक्स होता, अगर यहाँ पे बच्चे क्वेश्चन में टेन एक्स होता तो मैं टेन एक्स को टी मानता, उसका डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर एक्स मिल गया ना, तो डी टी के साथ सीधे निकल जाता, तो आपका आंसर यहाँ से बड़े आसानी से आ जाता। लेकिन यहाँ पे तो ऐसा नहीं है, तो हमें क्या करना होगा, वेरिएबल को सेपरेट करना होगा। इसका मतलब सेक स्क्वायर एक्स जो है ना वो टेन एक्स का डिफरेंशिएशन है, तो टेन एक्स का डिफरेंशिएशन तब बनेगा जब टेन एक्स के साथ में दिखाई दे। अब या तो मल्टीप्लाई में आ जाए या फिर डिवाइड में आ जाए, तो मल्टीप्लाई में नहीं आ रहा, डिवाइड में नहीं आ रहा, हमें कहीं नहीं आ रहा है। यहाँ पे भी हमें टेन एक्स चाहिए क्योंकि सेक स्क्वायर एक्स है, यहाँ पे सेक स्क्वायर वाई तो टेन वाई चाहिए, यहाँ पे तो टेन एक्स दे रखा है, तो यहाँ का टेन एक्स काटना भी है, अच्छा यहाँ पर टेन वाई काटना भी है, तो फिर क्यों ना ऐसा करें टेन एक्स टेन वाई से हम हर जगह क्या कर लें, दोनों साइड मल्टीप्लाई ना करके डिवाइड कर लें। ऑन डिवाइडिंग बाई, इसमें याद कर लो क्वेश्चन नंबर फोर में डिवाइडिंग बाई क्या करते हैं, टेन एक्स टेन वाई करते हैं। टेन एक्स टेन वाई से dividing by tan x tan y both side है ना, दोनों साइड करना। उस तरफ जीरो है, जीरो में डिवाइड करने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। राइट हैंड साइड में हमें क्या मिलने वाला, जीरो ही मिलेगा। लेफ्ट हैंड साइड में देखो sec square x tan y लिखा है, डी एक्स लिखा है, इसके अपॉन में क्या टेन एक्स टेन वाई से करो भाई, टेन एक्स टेन वाई से डिवाइड कर लिया, प्लस यहाँ पे क्या लिखा है सेक स्क्वायर वाई लिखा है और क्या लिखा है टेन एक्स लिखा है और डी वाई लिखा है। हमें क्या करना है टेन एक्स टेन वाई से डिवाइड करना है। यहाँ पे टेन एक्स कैंसिल हो गया बच्चे, यहाँ पे टेन वाई कैंसिल हो गया, जो मिला वो देखो इस तरह से है हमारा।
क्या मिला, ऊपर सेक स्क्वायर एक्स है, नीचे क्या टेन एक्स है। अब सही है, वेरिएबल भी हमारा सेपरेट होके आ गया, एक्स के साथ एक्स ही बैठ रहा है, ऊपर सेक स्क्वायर वाई है तो नीचे टेन वाई है, वाई के साथ वाई है और डी वाई है, यानी कि वेरिएबल भी हमारा सेपरेट हो गया। अच्छा प्लस था यहाँ बीच में और इक्वल टू जीरो चल रहा है। तो अगर मैं यहाँ पे टेन एक्स को टी मानूँ तो ऊपर उसका डिफरेंशियल कोफिशिएंट दिया है ना, sec square x d x, तो ये पूरा निकल जाएगा। यहाँ पे एक बड़ा सा क्वेश्चन बन रहा है, आप इसको फर्स्ट पार्ट मान के करिएगा, अलग I one तो के तौर पे करिएगा, इसको आप I T के तौर पे करिएगा, तो आपका आंसर क्या आएगा। आप ऐसे सोचो कि इसको टी माना तो one upon t, one upon t क्या देता, लॉग टी देता बच्चे, वन अपॉन टी क्या देगा, लॉग टी देगा। तो लॉग टी, टी किसको माना है, टेन एक्स को, तो आपको आंसर मिल रहा होगा लॉग में टेन एक्स। यहाँ पे क्या मिलेगा, इसको टी मानोगे ना तो क्या देगा, लॉग टेन वाई देगा आपको। अच्छा इसे हटा देते हैं यहाँ से, ये टी वन है बच्चे, इसे मानना और इसे टी टू मान के करना। और इक्वल में जरा देखो हमें कुछ नहीं मिल रहा है, लॉग जीरो का डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन क्या करना है ना, तो कांस्टेंट केवल आएगा। तो कांस्टेंट अच्छा लॉग में चल रहा है, क्यों ना हम लॉग में अगर कांस्टेंट ले लें। देखो मैंने जैसे कहा था कांस्टेंट वो सबकी भरपाई करता है, यहाँ पे डिफरेंशियल इक्वेशन में कांस्टेंट आपके क्वेश्चन को लाने, आंसर के लाने की पूरी कोशिश करता है, आपकी हेल्प ही कर रहा होता है। तो यहाँ पे हम अपनी मर्जी से क्या ले रहे हैं, लॉग लॉग दोनों साइड है तो फिर लॉग में ले लो, है ना। तो यहाँ पे लॉग सी ले लेते हैं। अब लॉग की प्रॉपर्टी आती है आपको, नेक्स्ट पेज पे देखते हैं। अच्छा जरा यहाँ पे थोड़ा समझ लो क्या हम कर लेंगे नेक्स्ट पेज पे। Log m plus log n क्या देगा, लॉग एम एन देगा। तो अब फिर से उस पेज पर क्या मिलेगा हमें, लॉग टेन एक्स लिखा है प्लस लॉग टेन वाई लिखा है और इक्वल में लॉग हमने सी लिया है कांस्टेंट, ये हमें लाइन पता थी। तो हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, log m plus log n यानी लॉग एक बार और क्या करेंगे m इंटू में एन कर लेंगे। M कितना टेन एक्स है, एन कितना टेन वाई, तो tan x tan y equal में कितना लॉग सी। इसी वजह से हमने लॉग सी कांस्टेंट लिया था क्योंकि दोनों तरफ लॉग लॉग है तो वो हट जाएगा, यहाँ का लॉग यहाँ के लॉग से हटेगा, क्या मिलेगा बच्चे, इंटरनल पार्ट। लॉग के साथ इधर जितना बैठे उधर भी लॉग के साथ उतना बैठे, इसका मतलब यहाँ पे टेन एक्स टेन वाई जो है वो किसके इक्वल होगा, सी के इक्वल हो जाएगा। इस वजह से हम लोगों ने यहाँ पे क्या लिया है, सी ना कांस्टेंट लेके लॉग लिया है। बच्चे अगर आप सी ना लेते कुछ और ले रहे होते तो उसका आंसर ये भी आप लिख सकते हो, कोई गलत नहीं करेगा। आप ये कह सकते हो कि सर हमें कैसे पता चलेगा क्या लें, तो अगर आपने नहीं लिया तब भी आपका आंसर गलत नहीं है। अगर आपने ऐसे लिखा होता यहाँ पे लॉग टेन एक्स प्लस में log tan y equal to only c लिया होता है यहाँ पे कांस्टेंट, जैसे यहाँ पे लॉग सी लिया गया, सी ना लेकर लॉग सी ना लेकर आप केवल सी ले रहे होते तो आपको ऐसा दिख रहा होता है यहाँ से। तो यहाँ पे केवल लॉग की प्रॉपर्टी लग रही होती तो क्या हो जाता, log tan x tan y हो जाता और उस तरफ क्या चल रहा होता, सी चल रहा होता। तो अगर आप लॉग हटाना ही चाहते हो तो क्या मिल जाता आपको, लॉग इधर से हटता तो इधर बच जाता टेन एक्स टेन वाई, और ये लॉग इधर से हटा तो उधर मैंने बताया था जो भी होता है उसको ई की पावर में लिख देते, क्या लिखा, ओनली सी लिखा, तो ई की पावर सी आपका फिर इस तरह से आंसर होता है। और बच्चे अगर आंसर ये होता, अगर ई की पावर सी है तो वो भी तो एक कांस्टेंट है, आप इसे ही क्यों ना फिर सी मान लो। तो हम यहाँ पे सी वन लिखेंगे, सी वन लिखेंगे, सी वन लिखेंगे, ई की पावर सी वन को फिर क्या बोल देंगे, सी बोल देंगे। तो आप इस पर्पज से जाते तब जाके आंसर वैसे भी ला रहे होते। तो देखो आपने किसी ना किसी तरह से आंसर तो वही निकाल लिया। तो इससे अच्छा है आप दो बार काम करो, एक बार ही आप लॉग को सी एज ए कांस्टेंट मान लें, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ तक की बातें समझ में आ रही होंगी। चलो अगले और क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन नंबर फोर था, इंपॉर्टेंट था बच्चे आपका। क्वेश्चन नंबर है नेक्स्ट आपका फाइव। मैं लगातार सारे क्वेश्चन कराने में लगा हुआ हूँ, बट अब अगर मैं कोई क्वेश्चन छोड़ूं तो आपको समझना चाहिए कि कॉन्सेप्ट आपको मिल चुका है। Dx is equal to zero. Variable separate करना, dx dx दोनों साइड कैसे हो सकता है, कोई तो dy बन जाओ भाई, ये बनेगा, ठीक है। सोल्यूशन यहाँ पे हमें करना क्या होगा, dx और dy को अलग करो पहले तो, लेफ्ट एक साइड dx पूरा, एक साइड dy पूरा, है ना। dx के साथ जो भी बैठा उसे ले जाओ। तो मैं अगली स्टेप में क्या कर रहा हूँ, उस तरफ dx को भेज दे रहा हूँ, dx के साथ जो है वो भी जाएगा, e की पावर x माइनस ई की पावर माइनस एक्स, और इधर क्या बचा, dy बचा, उसके साथ जो है वो भी पूरा उसी के साथ अभी बचेगा। अब मैं इधर y के साथ में केवल y का फंक्शन रखना चाहूँगा तो पूरा उधर भेजो, फिर क्या मिला, e की पावर x माइनस ई की पावर माइनस एक्स, ये अपॉन में आ गया e की पावर x प्लस ई की पावर माइनस एक्स, इधर क्या है dx है, इधर ओनली dy है। बच्चों इस तरह का क्वेश्चन आपने करा है इंटीग्रेशन में। अगर आप इसको पूरे को t मानते हो तो इसी का डिफरेंशिएशन बच्चे ऊपर है, है ना। तो सब्स्टिट्यूशन में पूरा निकल गया, dt के इक्वल हो गया, नीचे क्या हो गया one upon t, one upon t क्या देगा, लॉग टी देगा, लॉग टी देगा, टी मतलब ई की पावर x माइनस ई की, किसे माना टी, इसको माना, तो ई की पावर x प्लस ई की पावर माइनस एक्स को आपको मिल जाएगा। और इधर क्या होगा, y इक्वल टू हो जाएगा, इधर क्या होगा, y इक्वल टू, और आगे क्या चल रहा होगा, c। अब देखो मैं सी वन यहाँ पे लिख रहा हूँ, क्या लिख रहा हूँ मैं, सी वन लिख रहा हूँ। हो सकता है कि आपको इस तरह से ना मिले तो आप इसका आंसर कुछ और ला रहे होंगे, है ना। इस तरह से आपको ना मिले तो आंसर कुछ और ला रहे हैं, और लाने का मतलब ये है कि हम उसको सॉल्व करके वहीं पे पहुँचेंगे। देखो आंसर किस ऐसे इसको दिया गया होगा, आप देख लीजिएगा और बताइएगा कैसा है इसका आंसर। हम नहीं तो ऐसा ही छोड़ दें क्या, इसको ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकते हो, अगर आपने लॉग लिया, सपोज करो ऐसा लिया, किसी ने कहा सर लॉग में ले लो भाई कांस्टेंट, तो फिर इसका लॉग एम प्लस एन लगा के मल्टीप्लाई करके आप और लिख सकते हो। आप या तो ऐसा ही आंसर रखें, दो आंसर इसके ऐसे मैं लिख रहा हूँ, लॉग सी वन करके आंसर रख लें, ये आंसर ऐसा ही, या फिर कोई ऐसे आके बोल सकता है कि सर ऐसा कर लो, y equal to log e की पावर x प्लस ई की पावर माइनस एक्स अपॉन कुछ नहीं अपॉन में ए की पावर x प्लस ई की power minus x plus log c ले लो। तो आप m इंटू एन लगा के उसे क्या लिख रहे होंगे, लॉग सी ई की पावर x प्लस ई की power minus x equal to y लिख रहे होंगे। फिर अगली स्टेप में आप क्या कर सकते हो, बहुत ज़्यादा लॉग अगर हटाने की कोशिश करी तो लॉग यहाँ से हटा, जो इस तरफ होता वो पूरा ए की पावर में आता, तो ए की पावर वाई इक्वल टू आप लिख रहे होंगे, है ना, और वो थोड़ा सा गंदा दिखने लगा है ना, तो बस करो, या तो यहीं तक आप इसे रख लो आंसर। तो आंसर इसमें आप एक बात समझ गए कि लगभग फिक्स नहीं होते, आप आंसर दूसरे शब्दों में भी उसका दे सकते हो, यानी आप इसका आंसर ऐसे भी लिख सकते हो और, है ना, कोशिश करो यहीं तक रहने की, ठीक है, यहीं तक रहो, ज़्यादा अच्छा है। हम साफ सुथरा खेलना चाहते हैं, ऐसा ना करें कि अगले स्टेप तक जाएं और अपना गलत कर लें कि नंबर कट जाए, यहाँ तक बने रहो, क्या दिक्कत है आपको, ठीक है। तो हम प्लस लॉग सी तक ही रखते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब कुछ क्वेश्चन मैं चाह रहा हूँ कि थोड़े से जंप करते हुए काम करें ताकि अच्छे अच्छे क्वेश्चन भी डिस्कस हों। एट नहीं कराना है, नाइन भी नहीं कराना हमें। क्वेश्चन नंबर टेन देखा जाए क्या बच्चों? चलो मैं कहता हूँ टेन आप कर ही लेंगे, ठीक है। कुछ जनरल सोल्यूशन वाले क्वेश्चन बच्चों कर लिए जाएं, जो कि आपके स्टार्ट कहाँ से हो रहे हैं, सेवनटीन से हो रहे हैं, इससे पहले तो कहीं है नहीं, है ना। या यूँ कहो कि क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, लगभग वैसा ही है, मतलब उसमें कहा है ना कि सिक्सटीन का कह रहा है कि डिफरेंशियल इक्वेशन है, find the solution curve passing through the point. इस तरह के हम लोग हालांकि प्रीवियस लेक्चर में बात कर चुके हैं, तो आप वो जरूर लेक्चर देखें तो आपको एक स्टेमिना मिलेगा। तो हम आ रहे हैं आपका एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर बात कर रहे हैं, एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की बात कर रहे हैं। सिक्सटीन में कह रहा है एक्स वाई और क्या है डी वाई डी एक्स, आगे क्या गिवन है बच्चे, एक्स प्लस टू और कितना है वाई प्लस टू। कह रहा find the solution curve passing through point one comma minus one, one comma minus one से पास हो रहा है, ठीक है।
तो सबसे पहला काम, y को y के साथ में रखो, x को x के साथ में, y प्लस टू को यानी इधर लाइए तो y अपॉन में y प्लस टू हो जाएगा, और क्या डी वाई, उधर डी एक्स ले चलो, उधर x प्लस टू लिखा है लिख लिया, और डिवाइड में कितना x है ऐसा कर लिया। अब क्या करना होता है, इंटीग्रेशन करना होता है दोनों side, on integrating both side. Solution तो पहले लिख लो, तो y है नीचे y प्लस टू है, चलो इसको क्या करें, एक बार टू को ऐड करो ऊपर, एक बार सब्ट्रैक्ट करो। ये सारे मेथड्स हैं, आप पढ़ चुके हो इंटीग्रेशन में, और दोनों को हम क्या दे रहे हैं, y प्लस टू दे रहे हैं। अगर आप लेफ्ट हैंड साइड को देखें, हमने वही लिखा है जो अभी तक क्वेश्चन का पार्ट है, ऐसा नहीं मैंने कुछ किया कि क्वेश्चन बदल जाए। आप जरा देखो दोनों का एलसीएम कितना है, एलसीएम लेने के बाद देखो y plus two minus two cancel होकर ओनली y तो बचेगा। तो मैंने अपनी सुविधा के लिए बस इसको एडजस्ट कर लिया फंक्शन को ऐसे चेंज करने के लिए, ठीक है ना। उस तरफ क्या है, x है सबके अपॉन में, तो आप क्या करो सबको डिवाइड ही कर लो, तो x कट गया आपका कितना देगा, वन देगा, प्लस टू बाई एक्स हो गया, ठीक है। ये सारी अप्रोच आपको बताई गई हैं, आती हैं, इनमें कोई इशू नहीं है, नहीं तो फिर आप दूसरे मेथड से इसको कर सकते थे। दूसरा मेथड ऐसा कुछ खास नहीं है, टी मान के भी कर सकते थे इसको, है ना, टी मान के भी कर सकते थे तो हो जाता, हमने टी अप्रोच नहीं लगाई है। यहाँ पे पूरा कट गया, क्या बचा, ओनली वन बचा, और क्या बचा, डी वाई इसके साथ में भी, इसके साथ में भी आप लगा लीजिए, माइनस ये क्या बचा, इंटीग्रेशन टू को बाहर कर लो, one upon one plus y या टू प्लस वाई या वाई प्लस टू, जो लिखना चाहो लिख लिया। वन प्लस वाई नहीं, टू प्लस वाई लिखेंगे, वन तो मैंने बाय मिस्टेक बोल दिया है ना, गलती हो गई, जुबान फिसल गई, कुछ ऐसे ही समझ लीजिए। Y plus two d y हो गया, और इक्वल में आप क्या लिख रहे होंगे, इक्वल में लिख रहे होंगे जो भी है, इंटीग्रेटिंग एक साथ करेंगे इसको हम लोग, इंटीग्रेट वन प्लस टू अपॉन में एक्स और कितना डी एक्स हो गया। अब इंटीग्रेट जब कर रहे हैं तो यहाँ से क्या मिलेगा आपको, y का इंटीग्रेशन कितना हो गया, y हो गया, माइनस टू, इसको बच्चे इंटीग्रेट करोगे तो वन अपॉन एक्स का फील लो, वन अपॉन एक्स का क्या होता है, लॉग एक्स होता है, अगर x है तो लॉग एक्स है, अगर x प्लस वन है तो लॉग x प्लस वन, लेकिन x प्लस वन के डिफरेंशिएशन से डिवाइड जरूर करें। यहाँ पे लॉग में y प्लस टू आएगा क्योंकि one upon y plus two है ना, तो क्या आएगा, लॉग y प्लस टू आएगा, और लॉग y प्लस टू जब आएगा तो उसी के डिफरेंशिएशन यानी y प्लस टू के डिफरेंशिएशन से क्या करना, डिवाइड, तो y प्लस टू का डिफरेंशिएशन कितना, y के रिस्पेक्ट में वन ही आएगा, तो आप डिवाइड कर रहे होगे यानी वन से कोई डिवाइड नहीं करना, फिर इतना हो गया, इक्वल टू कितना मिलेगा, वन का इंटीग्रेशन x हो गया प्लस टू बाई एक्स है तो टू वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन कितना, लॉग एक्स। अब बच्चों यहाँ पे आके कोई मुझे ये कमेंट ना करे कि मुझे इसके इंटीग्रेशन में प्रॉब्लम आई, अगर इसके इंटीग्रेशन में प्रॉब्लम है इसका मतलब आपको इंटीग्रेशन में ही प्रॉब्लम है। डिफरेंशियल इक्वेशन कैसे सॉल्व होता है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो उसके लिए आपको इंटीग्रल चैप्टर पूरा देखना होगा, शुरू से देखिएगा, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, और प्लस क्या लगा लें यहाँ पे, सी वन लगा लें, सी लगा लीजिए। ये आपकी डिफरेंशियल इक्वेशन जैसी भी अच्छी बुरी है यही आपकी है, बस अपनी है, अच्छी ही है। फिर ओके, अब नेक्स्ट पेज पे जाना पड़ेगा क्योंकि उसने आगे की बातें भी कर रखी हैं कि ये कर्व कहाँ से पास होता है, वन कॉमा माइनस वन से पास होता है। कर्व को लिखें y minus two log y plus two, y minus two log y plus two equal to x plus two log x equal to x plus two log x। ये आपका प्लस सी इक्वेशन नंबर ये आपकी फर्स्ट हो गई, ठीक है ना, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं, इतना आगे आपको आसानी से two log x plus c यहाँ तक हमारा सब कुछ सही है। अब हमें करना क्या होगा, जिस पॉइंट से पास होता है वन कॉमा माइनस वन से इसमें वैल्यू रखो और अपना सी की वैल्यू निकाल के वापस सी में रख दो, ठीक है ना। अब कोई बड़ी बात तो हमें करनी नहीं है, बस सी की वैल्यू निकालनी है, पास करा दो कर्व को कहाँ से बच्चे, वन कॉमा माइनस वन से, ठीक है। तो since this curve passes through from the point one comma one, one comma minus one, तो जैसे ही रखेंगे एक्स जगह पे क्या रखना होगा, वन, वाई की जगह पे माइनस वन, तो हमें क्या मिला, एक्स की जगह पे हमने रखा यहाँ पे वाई है पहले तो माइनस वन रख लो, minus two log y plus two है तो वाई की जगह पे रखो minus one plus two, log तो मैंने लिखा ही नहीं, चलो यहाँ पे लॉग लिखो, और आगे क्या था, टू था, ठीक है। इक्वल में कितना, एक्स की जगह पे क्या रखना है, वन रखना है, प्लस टू लॉग एक्स जगह पे वन रखना है और प्लस सी, लॉग वन कितना जीरो होता है बच्चे, लॉग वन जैसे जीरो किया तो पूरा टर्म ही जीरो हो गया, उधर क्या बचा, सी प्लस वन बचा, राइट हैंड साइड में सी प्लस वन बचा, इधर कितना है लॉग, यहाँ पे क्या लिया टू माइनस वन, वन बचा, लॉग वन हुआ, लॉग वन की वैल्यू जीरो, पूरा टर्म ही जीरो, इधर कितना और छूट रहा है हमारा माइनस वन, तो बस सी की वैल्यू निकालने के लिए इधर इसको ले आओ, सी इक्वल टू हो गया माइनस का two, c equal to minus two आप इक्वेशन में अपनी रख लो, इसमें रख लो आके, चलो जैसे यहाँ पे रखोगे तो आपको इक्वेशन आपको मिल जाएगी किस तरह से, y minus two log y plus two equal to x log x plus log two log x plus कितना, c की वैल्यू रखोगे माइनस टू तो माइनस टू रख लिया। तो कुछ इस तरह से हमारा आंसर आना चाहिए, अगर मैच कर रहा है तो अच्छी बात है, नहीं कर रहा है तो अभी देखते हैं क्यों नहीं मैच किया है। हमें क्या करना होगा, लॉग के सारे टर्म एक साथ रखने होंगे, तो मैं यहीं पे जगह बना लेता हूँ, ठीक है, बीच का मैं मिटा दे रहा हूँ, आप वीडियो को पॉज करके नोट जरूर कर लेना, तो मैं बीच का मिटा रहा हूँ, ठीक है। वाई को इधर ही रखते हैं और एक्स को इधर ले आइए, तो आ जाएगा y माइनस एक्स, इस वाले टर्म को उधर ले जाइए तो उधर टू लॉग एक्स आपका है और क्या है माइनस का प्लस हो जाएगा two log y plus two, minus का टू भी आप इधर ले आओ तो x माइनस टू इधर और बच रहा है, x माइनस टू बच रहा है।
कुछ इस तरह से आपको y इक्वल टू मिल जाएगा। अब अगर इस टर्म को देखें तो इसमें एम एन प्रॉपर्टी लगा सकते बच्चे, यहाँ पे टू कॉमन ले लो, तो इतने दोनों टर्म में हमने टू कॉमन जैसे लिया तो हमें अगली स्टेप में ये मिल जाएगा। आगे क्या करेंगे, x माइनस टू अकेला ऐसे ही, यहाँ पे प्लस टू लिखो और log m plus log n में दिख रहा है तो log m n हो जाएगा, यानी log m x into में क्या y प्लस टू हो जाएगा, ये ऐसे। नेक्स्ट मैं इसे भी मिटा दूं अब, ठीक है। चलिए आगे y इक्वल टू क्या मिलेगा, x minus two as it is, और बच्चों ये टू जो है ना ये क्या आएगा, पूरे लॉग के साथ में जो भी उस पर क्या लग जाएगी, पावर लग जाएगी, तो आपका आ जाएगा x minus two plus log के साथ में क्या पूरा वो लिखा है, ब्रैकेट बना के लिखिएगा, x y plus two लिखा हुआ है, x y plus two पे पावर कितनी, टू लग जाएगी। तो कुछ इस तरह से आपका ये आंसर हो जाएगा, ठीक है, कुछ इस तरह से आपका ये आंसर बनेगा जो आपको लाना था। तो आप चेक कर लेना इसको, कोई आई थिंक इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। Y equal to x plus two log, अच्छा इन्होंने क्या किया, बस इधर को इसको टर्म को ले आया, बट कोई प्रॉब्लम नहीं, ये आपका सही है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो यहाँ तक ये हमने बातें करी हैं, आपकी Exercise ये थी, एग्जाम्पल आपको सोल्यूशन मिल चुके हैं, Exercise भी सोल्यूशन में चल रही बच्चे। तो यहाँ तक की सारी चीज़ें संभाल के रखिए, उसके लिए ज़रूरत है आपको प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है। डिफरेंशियल इक्वेशन आपका चल रहा है, अब आपके थोड़ा जो भी टॉपिक बच रहे हैं वो खत्म हो जाएगा। इंटीग्रेशन पार्ट यहीं तक है सारा, इसके बाद नया चैप्टर आपका वेक्टर आने वाला है, बट डिफरेंशियल इक्वेशन में अभी कुछ चीज़ें बची हुई हैं। दो मेथड आपको इंपॉर्टेंट है, होमोजीनियस करना और एक पर्टिकुलर सोल्यूशन को निकालना, तो वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में रिकॉर्ड कर रहे होंगे। यहाँ तक के लिए थैंक यू वेरी मच।